The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा और आप देख रहे हैं the live TV. ईरान और रूस ने मिलकर इजराइल और अमेरिका की नींदें हराम कर दी हैं। एक बड़ी मीटिंग हुई है। रूस के राष्ट्रपति पुतिन ने ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी से मुलाकात की है और अब यह तय माना जा रहा है कि रूसी हथियारों के सहारे ईरान इजराइल पर कहर बरपाने जा रहा है। क्योंकि पुतिन इससे पहले यूएई और सऊदी अरबिया जाकर एक मुलाकात कर चुके हैं और इस मुलाकात में जो निर्णय हुए वो तो हुए ही हैं, लेकिन मॉस्को में खुद इब्राहिम रईसी ने पुतिन से मुलाकात की है और हथियारों को लेकर बड़ी डील कर ली है। इसके बाद चिंता अमेरिका और इजराइल की बढ़ गई है। बात यहीं तक नहीं रुकी है, ईरान और रूस के बीच जो अमेरिकी प्रतिबंध थे उसे भी इन दोनों देशों ने मिलकर खत्म कर दिया है और इसकी घोषणा हुई, हस्ताक्षर भी हो गए हैं। इन सब मामलों के बाद अब जिस हथियार की डील हुई है उससे अगर इजराइल पर कहर बरपा तो इजराइल की हालत क्या होगी। आपको पता है कि ईरान शुरू से ही गजा हमले को लेकर अपना स्टैंड साफ रखे हुए है। वो फिलिस्तीन के साथ खड़ा है और फिर फिलिस्तीन की मांग लिए दुनिया भर के देशों से भिड़ भी जाता है और जहां बातचीत की गुंजाइश है वहां बात भी करता है। ईरान वैसे बहुत ताकतवर है, ऑलरेडी वो इजराइल पर भारी पड़ सकता है, फिर भी रूस से हथियार खरीद कर वो इजराइल के नाक में दम करना चाहता है। इस संबंध में टीवी नाइन भारतवर्ष की रिपोर्ट भी है, जरा पहला हिस्सा इस रिपोर्ट का देखिए, इसमें क्या कुछ जानकारी मिल रही है।
ईरान को रूस कई हथियारों के साथ तकनीक भी देगा। हमास हिजबुल्लाह को ईरान के जरिए रूस से भी मदद संभव है।
हमास हिजबुल्लाह को मदद मिलने से इजरायल की मुश्किल बढ़ सकती है।
तो देख लिया आपने, यहां पर जो चर्चाएं हो रही हैं कि सिर्फ रूस ही ईरान की मदद करने नहीं जा रहा है, यहां पर हथियारों की डील से मतलब है हथियारों का एक्सचेंज। अगर ईरान बैलिस्टिक मिसाइल रूस से चाहता है या फिर हवाई योद्धा खरीदना चाहता है तो दूसरी तरफ ईरानी हथियार की जरूरत रूस को भी है। रूस यूक्रेन से अभी भी जंग लड़ ही रहा है, जहां यूक्रेन के समर्थन में अमेरिका खड़ा है और इजराइल के समर्थन में भी अमेरिका खड़ा है। तो ऐसे परिस्थिति में रूस और ईरान की ताकत अगर मिल जाती है और हथियारों का जखीरा एक दूसरे से साझा कर लिया जाता है तो इजराइल की हालत तो खराब होगी ही होगी, अमेरिका भी छटपटा उठेगा। और यहां तक जानकारी मिली है कि अमेरिका पहले से ही इस मामले में चिंता जाहिर कर चुका है कि ईरान और रूस का मिलना बेहद खतरनाक है। ये दोनों देश अगर एक साथ आते हैं तो कईयों पर भारी पड़ सकते हैं।
जरा दूसरे हिस्से में देखिए क्या कुछ जानकारी दी जा रही है।
अमेरिका इजरायल की कैसे घेराबंदी करने की रणनीति बन रही है। हूती विद्रोहियों को ईरान से और मदद मिल सकती है। सीरिया में भी अमेरिका को चुनौती बढ़ेगी। अमेरिकी सैन्य अड्डों पर हमले बढ़ सकते हैं।
तो देखा आपने, और जो हमारे पास तीसरा क्लिप है वो भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर ये महायुद्ध की तरफ दुनिया बढ़ती जा रही है तो इसमें कई ऐसे देश हैं जो जंग लड़ने के लिए बेताब हैं और उनकी मदद ईरान करेगा रूसी हथियारों के जरिए। रूस से मदद संभव होगा, लेबनान को मदद मिल सकता है, सीरिया को भी मदद मिल सकता है, यमन के हूती भी इससे लाभान्वित होंगे और ये सारे देश एक साथ आकर इजराइल की बैंड बजाकर रख देंगे। जरा तीसरा हिस्सा आप सुनिए, बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है।
जी हाँ, लेबनान से इजराइल पर हमले बढ़ सकते हैं और रूस से ईरान को सू 35 फाइटर जेट मिलेंगे। ईरान को रूस एम आई ट्वेंटी एट हेलीकॉप्टर भी मिलेगा और ईरान से रूस को बैलिस्टिक मिसाइल चाहता है।
तो देख लिया आपने, यह है पूरी प्लानिंग। अगर ईरान के रईसी और रूस से पुतिन आपस में मिल रहे हैं तो हथियारों की डील बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि रूस तो यूक्रेन से जंग लड़ ही रहा है, लेकिन गाजा और इजराइल की लड़ाई में कई ऐसे मुस्लिम देश हैं जो सीधे तौर पर जंग में भागीदारी दिखा रहे हैं। ईरान बहुत बड़े हमले की तैयारी में है, क्योंकि मुस्लिम देशों को एकजुट करने के लिए ईरान खूब कोशिशें कर रहा है और चाहता है कि ये सब मिलकर फिलिस्तीन की रक्षा करें और फिलिस्तीन की मांगों को पूरी कर ली जाए। इसके लिए अमेरिका पर दबाव बनाया जाएगा और इजराइल पर जो है हमला करके उन्हें भी बैकफुट पर लाया जाएगा। ऐसी प्लानिंग ईरान की है। इस वजह से ईरान दुनिया भर में घूम घूम कर समर्थन तो इकट्ठा कर ही रहा है, वहीं दूसरी तरफ रूस के साथ डील करके अमेरिका को चौंका भी रहा है। जरा अपने स्क्रीन पर एक हेडलाइन देखिए, इजराइल और अमेरिका को हमले का डर, रूस से हवाई योद्धा खरीदने जा रहा ईरान, सबसे बड़ी डील यहां पर कहा गया। जो ब्रीफिंग है वो भी देख लीजिए। ईरान रसिया डील, ईरान की सैन्य ताकत को रोकने के लिए अमेरिका और पश्चिम देश ईरान पर बीते कई सालों से शिकंजा कसते रहे हैं। यूएन भी ईरान पर कई प्रतिबंध लगा चुका है। ऐसे में रूस से हुई डील ईरान के लिए बहुत अहम है। वहीं रूस और ईरान के बीच बढ़ते मिलिट्री कॉपरेशन पर अमेरिका पहले ही चिंता जाहिर कर चुका है। गाजा में इजराइल और हमास के बीच लड़ाई में भी ईरान आक्रामक है। इजराइल और अमेरिका कई बार ईरान को चेता भी चुके हैं। इन सब के बावजूद ईरान ने कई बार अमेरिका को भी अल्टीमेटम दे दिया है कि हम आपसे डरते नहीं हैं। और इस वक्त जो हवाई योद्धा की डील कही जा रही है वो क्या है, कौन सा फाइटर जेट है, कौन से मिसाइल हैं जो ईरान रूस से चाहता है, वो इसमें इंफॉर्मेशन है। जरा देखिए अपने स्क्रीन पर, तेहरान से रिपोर्ट है। ईरान ने रूस से फाइटर जेट और हेलीकॉप्टर खरीदने की डील फाइनल की है। ईरान के डिप्टी रक्षा मंत्री मेहदी फराही ने मंगलवार को देश की समाचार एजेंसी तस्नीम को बताया है कि उन्होंने रूस के साथ सुखोई एस यू थर्टी फाइव लड़ाकू जेट और हेलीकॉप्टरों की डील को फाइनल कर दिया है। ईरान को जल्दी ही ये डिलीवरी मिल जाएगी। रूस के साथ इसी डील से ईरान की वायुसेना की ताकत में काफी इजाफा हो जाएगा। अभी ईरान की वायुसेना के पास केवल कुछ दर्जन स्ट्राइक विमान हैं, जिनमें रूसी जेट के साथ साथ उन्नीस की इस्लामी क्रांति से पहले हासिल किए गए पुराने अमेरिकी मॉडल हैं। तो यह है पूरी तैयारी, क्योंकि रूस खुद अमेरिका से खार खाए बैठा रहता है। अगर अमेरिका नहीं चाहता तो यूक्रेन का युद्ध सालों साल चलता ही नहीं। अमेरिका के ही दम पर यूक्रेन इतना छोटा सा कमजोर देश रूस से लड़ रहा है। और दूसरी तरफ गाजा को कई इस्लामिक देशों का समर्थन प्राप्त हुआ, ईरान जैसे ताकतवर देश, टर्की जैसे ताकतवर देश साथ खड़े हो गए, तो गाजा भी खूब लड़ाइयां लड़ रहा है इजराइल से। फिर भी इजराइल की मदद अमेरिका तो कर ही रहा है। देखिए, ईरान के लिए यह डील क्यों, ये फायदे का डील है, क्यों खास है, ये बताया गया है। रूसी जेट और हेलीकॉप्टरों का मिलना ईरान की सेना के लिए परिवर्तनकारी हो सकता है। ईरान फिलहाल पश्चिमी देशों के प्रतिबंधों के चलते सैन्य ताकत बढ़ाने में कई मुश्किलों से घिरा है। इजराइल, सऊदी अरब, अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात जैसे देश ईरान को उन्नत सैन्य हार्डवेयर न देने की वकालत करते रहे हैं। इनको डर है कि मजबूत ईरान पश्चिम एशिया में शक्ति संतुलन को प्रभावित कर सकता है। ऐसे में ईरान के इन हथियारों से बढ़ी ताकत पूरे क्षेत्र में असर डाल सकती है। इसलिए हमने कहा कि इन लोगों ने जो डील की, उससे पहले अमेरिका ने जो प्रतिबंध लगाया था ईरान के ऊपर, उसे रूस और ईरान ने मिलकर एक घोषणा पत्र के जरिए, एक हस्ताक्षर के जरिए खत्म कर दिया है। अब हथियारों के जखीरों का आदान प्रदान होगा और फिर जंग का नया रूप भी आपको देखने को मिलेगा। क्या वाकई में ईरान ने जो कसम खाई है कि अमेरिका और इजराइल से बदला लेगा, खास करके इजराइल को उसकी जगह दिखाएगा, तो ऐसा सच हो सकता है अगर रूस ने हाथ मिला लिया है तो। इंतजार कीजिए एक ऑफिशियल अनाउंसमेंट का भी, पुतिन और रईसी क्या घोषणा करते हैं और फिर गाजा इजराइल की जंग का रुख भी आपको बदलता हुआ दिखाई पड़ सकता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The Live TV, सच सबसे आगे।